इस एपिसोड की शुरुआत में सिंजन क्षीमू को उस रूम के अंदर जाने के लिए डांट रहा होता है। तभी क्षीमू सिंजन से माफ़ी मांगकर कहती है, तुम मुझे कुछ मत करो, मैं यहाँ का बारे में किसी को भी नहीं बताऊंगी। मुझे ये घर भी नहीं चाहिए, मैं सिटी छोड़कर पेरेंट्स के पास जाऊंगी। तभी सिंजन कहता है, अगर आज के बाद तुम बिना मेरे परमिशन के बगैर बाहर जाओगे तो, तो तुम्हें लॉयर का नोटिस आ जाएगा, तो तुम आज से यही रहोगी, कहकर वहाँ से जाने लगता है। तभी क्षीमू वहाँ से एक स्केल को लेकर सिंजन को मारने लगती है। जैसे ही वो सिंजन को मारती है तभी वो स्केल क्षीमू का हाथ से गायब होकर एक ब्रेसलेट बन जाता है। यहीं पर क्षीमू का हाथ से सिंजन को गलती से थप्पड़ मिल जाती है। यहीं पर सिंजन को क्षीमू के ऊपर गुस्सा आ जाता है और वो क्षीमू को वहाँ से खींच कर ले जाता है। फिर हम जिन को देखते हैं जो क्षीमू को तुम्हारे न्यू घर कैसा है कहकर पूछती है। इस मैसेज को देकर क्षीमू रिप्लाई करने के लिए जाती है, लेकिन उसे सिग्नल नहीं मिलती है और वो जिन को कॉल करने लगती है और वो कहती है, इसको मैसेज करो, यहाँ किडनैप कर चुके हैं। लेकिन एक कॉल सिंजन को जा चुका होता है। सिंजन का आवाज़ को सुनकर क्षीमू चुप हो जाती है। तभी सिंजन कहता है, तुम बकवास मत करो, ये कहकर वो फ़ोन को काट लेता है। तभी क्षीमू कहती है, ये फ़ोन सिंजन को कैसे कनेक्ट हुआ? इसके बाद वो जिन को फिर से मैसेज करती है। तभी क्षीमू मेरी किडनैप हो चुकी है कहकर मैसेज करने लगती है, लेकिन वो मैसेज जिनको सेंड नहीं होती है। तभी क्षीमू फिर से मैसेज करने लगती है कि मैं यहाँ पर खुश हूँ, लेकिन ये मैसेज जिनको सेंड हो जाती है। इसे देखकर क्षीमू फिर से जिनको सिंजन के बारे में नेगेटिव मैसेज करने लगती है, लेकिन वो मैसेज सेंड नहीं होता है। इसके बाद क्षीमू किडनैप करने के बाद क्या करते हैं कहकर सर्च करने लगती है, जहाँ पर वो देखती है किडनैप कर कर लोग ऑर्गन्स को निकालते हैं। इसे देखकर क्षीमू डर जाती है। फिर हम क्षिंजन को देखते हैं जो इंटरनेट में उसका और क्षीमू के बारे में कमेंट पढ़ रहा होता है। तभी ढानिका कहती है, क्षीमू की ब्रेसलेट से पता चल चुका है कि उसकी हार्ट बीट वन मिनट में 142 टाइम बीट करता है।
इसके वजह से उसे मेंटल डैमेज भी हो सकता है और वो आपसे डर चुकी है, तो आप उसे अच्छे से बात करिए और उसे लगना चाहिए कि आप बैड गाय नहीं हो। तभी सिंजन क्षीमू के रूम के पास जाकर कहने लगता है कि कल तुम उस रूम में एक आदमी को देखा था ना, वो हमारा स्टन टेक का लेटेस्ट कॉन्फिडेंटल इंफॉर्मेशन रोबोट है, तो मैं कुछ इसे रिलेटेड बुक्स को लेकर आया हूँ, इसे मैं यहाँ बाहर रख कर जाता हूँ, अगर तुम चाहो तो तुम उसे देख सकती हो, कहता है। फिर हम सिंजन का असिस्टेंट को देखते हैं, उसका नाम है मिस्टर किन, जो ऑफिस में सिंजन और क्षीमू के बारे में गॉसिप कर रहा होता है। तभी वहाँ सिंजन आता है और वो किन से मीटिंग के लिए कुछ प्रिपेयर करने के लिए कहता है। फिर हम क्षीमू को देखते हैं जो सो रही होती है, तभी उसकी अलार्म बजती है। जब वो उठती है तब वो बुक्स को देखने लगती है और वो कहती है, तो इसका मतलब वो रूम में एक आदमी था, वो रोबोट है। तभी वो अपने मोबाइल को देखने लगती है, जहाँ पर उसे पता चलता है कि उसकी इंटरव्यू आज है और वो जल्दी से उठने लगती है और वो अच्छे से रेडी होकर नीचे आती है। जब वो डोर को ओपन करने लगती है लेकिन डोर ओपन नहीं होता है और वो सिंजन को कॉल करने लगती है और वो कहती है, मुझे आज इंटरव्यू है तो प्लीज़ डोर को ओपन करो। सिंजन कहता है, तुम अगर तुम्हें जॉब चाहिए तो मैं मेरी कंपनी में दे सकता हूँ। तभी क्षीमू कहती है, मुझे मुझे पता है तुम्हारा जॉब वो रोबोट का है, लेकिन मुझे वो जॉब पसंद नहीं है, मुझे वीडियो एडिटिंग करना पसंद है, तो, तो मुझे वो जॉब ढूंढो, कहती है। तभी सिंजन कहता है, तुम्हें कहाँ पर जॉब चाहिए? क्षीमू कहती है, मुझे स्टेशन सी कैंडी में जॉब चाहिए। और वो कहने लगती है, प्लीज़ तुम यहाँ का डोर को ओपन करो, मैं किसी को भी तुम्हारा टी नाइन रोबोट के बारे में नहीं बताऊंगी, तुम चाहो तो मेरी फ़ोन को भी ट्रैक कर सकते हो। सिंजन कहता है, इसका कोई ज़रूरत नहीं है, मैं घर आता हूँ, तुम्हें स्टेशन सी में ड्रॉप कर दूंगा। इसके बाद सिंजन क्षीमू को पिक करने के लिए आता है। यहीं पर क्षीमू कहती है, तुम्हें यहाँ आने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं उस रोबोट के बारे में किसी को भी नहीं कहूँगी। तभी सिंजन कहता है, तो तुम कल के बारे में भूल चुकी हो, हम तीन महीने के लिए कॉन्ट्रैक्ट में साइन कर चुके हैं, तो हमें कपल के जैसे रहना चाहिए। यहीं पर उनका फ़ोटो को मीडिया वाले चुप कर ले रहे होते हैं। इसके बाद सिंजन और क्षीमू स्टेशन कैंडी में पहुंच जाते हैं। यहीं पर क्षीमू सिंजन को ड्रॉप करने के लिए थैंक यू कहने लगती है। क्षीमू के जाने के बाद सिंजन डानिका से उसका और क्षीमू की रिलेशन के बारे में न्यूज़ पब्लिक करने वाला रिपोर्टर कौन है कहकर पूछता है। तभी ढानिका कहती है, ये न्यूज़ को आपका और मिस श्या का ब्रेकअप के बारे में पब्लिश किए थे, वही श्रीम्प एंटरटेनमेंट का रिपोर्टर है। तभी सिंजन धानिका से लीगल डिपार्टमेंट को नोटिफाई करने के लिए कहता है। तभी डानिका कहती है, आप अब स्ट्रीम्प एंटरटेनमेंट पर शो मत करिए, इसके बदले आप आपके और क्षीमू के बारे में रोमांटिक बातें सबसे कही है। तभी सिंजन कहता है, तो क्या तुम मेरे साथ मजाक कर रही हो? ढानिका कहती है, मैं आपका कंप्यूटर असिस्टेंट हूँ तो मैं ये सब कह रही हूँ। फिर हम क्षीमू को देखते हैं जो कंपनी में फॉर्म फिल कर रही होती है। तभी सिंजन वहाँ आता है और वो ऑफिस के अंदर जाता है, जहाँ पर वो एक स्टाफ से कहता है, मेरी एक फ्रेंड यहाँ इंटरव्यू के लिए आई है, तो आप उससे मैंने कहे हुए क्वेश्चन को पूछिए। ये सब सिंजन क्षीमू की पर्सनल सीक्रेट जानने के लिए कर रहा होता है, क्योंकि क्षीमू को उसका रोबोट के बारे में पता चल चुका है। तो सिंजन भी क्षीमू की सीक्रेट जानना चाहता है और वो ढानिका से स्टेशन सी का नेटवर्क कवर करने के लिए कहता है। तभी ढानिका स्टेशन सी का नेटवर्क कवर करने लगती है। इसके बाद सिंजन उस स्टाफ से मैं अब चलता हूँ कहकर वहाँ से जाता है। फिर हम क्षीमू की इंटरव्यू का सीन को देखते हैं, जिसे सिंजन स्क्रीन में देख रहा होता है। यहीं पर क्षीमू से वो स्टाफ पूछती है, तुम इस पोजीशन में अप्लाई कर चुके हो, लेकिन यहाँ का पोस्ट फुल है, लेकिन आपको यहाँ ज्वाइन करवा देंगे, लेकिन आपको कहीं और ट्रांसफ़र कर देंगे। क्षीमू यहीं पर उनके बात को मानती है। तभी वो इंटरव्यूअर, तो तुम्हें किसी और फील्ड में एक्सपीरियंस है क्या कहकर पूछती है। तभी क्षीमू, मैं बिजर मैशअप वीडियो करती हूँ। इसे सुनकर शिंजन डानिका से रिकॉर्डिंग मून ऑन करने के लिए कहता है और वो उस इंटरव्यूअर को मैसेज कर कर क्षीमू से बीजर मौशप का डांस करवाने के लिए कहता है। यहीं पर क्षीमू नर्वस हो जाती है और वो कहती है, मेरे पास इसका वीडियो है, कहकर डांस का वीडियो दिखाने लगती है। इसे देखकर इंटरव्यूअर, तुम यहीं पर रहो, मैं डायरेक्टर का ओपिनियन पूछ कर आती हूँ कहकर सिंजन का पास जाती है और वो सिंजन के पास आकर पूछती है, आप क्यों क्षीमू से बीजर मोशप का डांस करवाना चाहते हो? सिंजन कहता है, मैं तो मजाक कर रहा था। तभी वो क्षीमू की रेजिम सिंजन को देखती है। तभी शिंजन स्क्रीन में क्षीमू को डांस करते हुए देखता है और वो उसे डांस करते हुए देखकर मुस्कुराने लगता है और वो वहां से जाने लगता है। फिर शिंजन डानिका ने रिकॉर्ड किए हुए क्षीमू के डांस को देख रहा होता है। तभी ढानिका कहती है, आप इस वीडियो को क्षीमू को दिखाकर उसे ब्लैकमेल कर सकते हो, जिसके वजह से वो आपके टी नाइन रोबोट के बारे में किसी को भी नहीं बताएगी। और ढानिका कहती है, आपको पब्लिक के सामने क्षीमू के साथ रिलेशनशिप को दिखाना चाहिए। शिंजन ठीक है कहता है। इसके बाद क्षीमू शिंजन के पास आती है। तभी सिंजन पूछता है, क्या तुम्हें जॉब मिला? क्षीमू हाँ कहती है। तभी शिंजन, तो हम इसे सेलिब्रेट करने के लिए डिनर पर जाएंगे कहता है। क्षीमू मान जाती है। इसके बाद वो दोनों एक बड़ा होटल में जाते हैं, जहां पर सिंजन क्षीमू से तुम्हें भूख लगी है तो तुम कुछ ऑर्डर करो कहता है, लेकिन क्षीमू को ऑर्डर करने में मुश्किल हो रही होती है। तभी शिंजन वेटर से फ्रेंच लैंग्वेज में, मेरे कुछ फ्रेंड्स अभी यहाँ आने वाले हैं, तो तुम इसे क्या चाहिए कहकर पूछो कहता है। तभी क्षीमू सिंजन को वेटर से बात करते हुए देखकर सोचने लगती है, सिंजन उसके लिए कुछ ऑर्डर किया है और वो सिंजन से तुम कितना आइटम ऑर्डर किए हो कहकर पूछती है और वो मैं ज़्यादा खाती नहीं हूँ कहती है। तभी वेटर कहता है, सार ने कहे हैं कि उनके गेस्ट आने वाले हैं तो वो कुछ ऑर्डर नहीं किए हैं, लेकिन क्षीमू को कुछ समझ में नहीं आती है क्योंकि वो फ्रेंच लैंग्वेज में था और वो एम्बेरसमेंट फील करती है। और वो वहाँ से सिंजन से मैं वॉशरूम जाती हूँ कहकर वॉशरूम जाती है, जहाँ पर वो जिनको कॉल कर कर मुझे रेस्टोरेंट में यूज़ करने के लिए फ्रेंच वर्ड सिखा दो कहती है। तभी जिन कहती है, मुझे कुछ बाहर जाना है तो मैं तुम्हें we chat में टेक्स्ट कर दूंगी कहकर जिन तैयार होने लगती है।
इसके बाद क्षीमू वॉशरूम से बाहर आती है, जहाँ पर शिंजन ऑलरेडी बहुत सारे डिशेस को ऑर्डर कर चुका होता है। इसे देखकर क्षीमू अच्छे से खाना खाने लगती है। यहीं पर शिंजन क्षीमू को इतना सारा खाना खाते हुए देखकर देखते ही रह जाता है। उसे ऐसे देखते हुए देखकर क्षीमू, आप कुछ नहीं खा रहे हो तो आप खा लो कहती है। शिंजन मुझे भूख नहीं है कहता है और वो कहता है, मैंने नहीं सोचा था कि तुम इतनी बड़ी फूडी हो। तभी क्षीमू हाँ क्योंकि मैं टैलेंटेड हूँ कहती है। तभी शिंजन का दो गेस्ट वहाँ आते हैं, उनके साथ जिन भी आती है, जिनको वांग के साथ देखकर क्षीमू और शिंजन शॉक हो जाते हैं। तभी हुआंग जिनको उन्हें इंट्रोड्यूस करने लगता है। तभी शिंजन भी क्षीमू का हाथ को पकड़कर ये मेरी गर्लफ्रेंड है कहकर इंट्रोड्यूस करता है। तभी हुआंग शिंजन से कहता है, मैंने नहीं सोचा था कि आपको भी गर्लफ्रेंड होगा क्योंकि आप इतना बिजी हो। तभी शिंजन कहता है, मैं इसके बारे में रिवील करना नहीं चाहता था, लेकिन मीडिया वालों को पता चल चुका है। तभी हुआंग शिंजन से कहता है, अगर ये बात प्रेसिडेंट को पता चलेगा तो वो खुश हो जाएंगे। शिंजन कहता है, हाँ लगता है उन्हें इसके बारे में नहीं पता है। फिर हम जीयू ग्रुप का प्रेसिडेंट शिन को देखते हैं, जो शिंजन का ग्रैंडपा है और स्मार्ट कंप्यूटर डानिका का क्रिएटर भी है। तभी वो डानिका से शिंजन के बारे में पूछने लगते हैं। तभी डानिका कहती है, जैसे आपने कहा था वैसे ही चल रहा है और मैं शिंजन और शीमू को साथ में लाने की कोशिश कर रही हूँ। तभी शिन कहता है, तुमने ही शिंजन और क्षीमू को साथ में लेकर आई हो और तुम शिंजन को मीडिया के ऊपर शू करने से भी रोक चुके हो, कहकर डानिका का तारीफ करने लगते हैं। और वो कहते हैं, शिंजन पास्ट में बहुत पेन बर्दाश्त कर चुका है, इसके वजह से उसे रिलेशनशिप के बारे में उतना ट्रस्ट नहीं है। तभी डानिका कहती है, मैं मेरी मास्टर को उसका पेन को दूर करने के लिए मदद करूंगी। इसके बाद ग्रैंडपा शिन अपने आप से कहने लगते हैं कि मुझे एक ग्रैंडसन है और वो भी ऐसा है, तो मैं क्या करूं, कहकर टेंशन हो जाते हैं।